तो वहीं एक्टर और कॉमेडियन शेखर सुमन मंगलवार को भाजपा में शामिल हो गए। उनके साथ ही कांग्रेस की पूर्व नेशनल मीडिया कोऑर्डिनेटर राधिका खेड़ा ने भी दिल्ली में भाजपा मुख्यालय पहुंचकर पार्टी की सदस्यता ली। आपको बता दें कि BJP में शामिल होने के बाद कांग्रेस की पूर्व नेता राधिका खेड़ा ने कहा कि राम भक्त होने के नाते रामलला के दर्शन करने पर कौशल्या माता की धरती पर मेरे साथ दुर्व्यवहार किया गया। खेड़ा ने कहा कि आज की कांग्रेस महात्मा गांधी की कांग्रेस नहीं है, ये सनातन विरोधी कांग्रेस है। वहीं BJP में शामिल होने के बाद एक्टर शेखर सुमन ने कहा कि कल तक मुझे नहीं पता था कि मैं आज यहाँ बैठूँगा, क्योंकि जीवन में बहुत सी चीजें आने अनजाने में होती हैं। मैं यहाँ बहुत सकारात्मक सोच के साथ आया हूं और चाहूंगा कि भगवान का शुक्र है कि उसने मुझे यहाँ आने का आदेश दिया।
राम भक्त होने के लिए, रामलला के दर्शन करने के लिए कौशल्या माता की धरती पे जो मेरे साथ दुर्व्यवहार किया गया और जिस तरीके का सलूक किया गया, मैं आपके पास नहीं पहुंच सकती अगर मुझे भारतीय जनता पार्टी की सरकार का, मोदी जी की सरकार का संरक्षण वहां नहीं मिलता। आ, समझते थे कि कांग्रेस पार्टी तो महात्मा गांधी जी की पार्टी है, जहां पे हर सभा की शुरुआत रघुपति राघव राजा राम से होती थी, लेकिन आज की कांग्रेस महात्मा गांधी जी की कांग्रेस नहीं, आज की कांग्रेस राम जी की विरोधी कांग्रेस है, हिंदू की विरोधी कांग्रेस है। मेरी जननी।
नमस्कार। और कल तक मुझे खुद मालूम नहीं था कि मैं आज यहाँ बैठूंगा, क्योंकि जिंदगी में बहुत कुछ जाने अनजाने होता है और कभी-कभी आप अनभिज्ञ रहते हैं कि आपके, आपका मुस्तकबिल क्या है, और ऊपर से एक आमद होती है और फिर आप उस आदेश का पालन करते हैं। मैं एक बहुत ही सकारात्मक सोच के साथ यहाँ आया हूं और सबसे पहले तो मैं ईश्वर का शुक्रिया अदा करूंगा कि उन्होंने मुझे यहाँ तक आने का आदेश दिया।